सुपरस्टार अजय देवगन की शैतान फिल्म को इंडियन बॉक्स पर रिलीज हुए हिस्टोरिकल अनबिलीवेबल दो दिन कंप्लीट हो चुके हैं। शैतान फिल्म के पहले दूसरे दिन के फाइनल इंडिया और वर्ल्ड बॉक्स कलेक्शन रिपोर्ट आ चुका है। मैं भी बात करेंगे शैतान की तीसरे दिन की संडे स्पेशल की एडवांस बुकिंग कितनी और अजय देवगन की शैतान फिल्म संडे को तीसरे दिन इंडियन बॉक्स पे कितनी कमाई करेगी, वर्ल्ड से कितनी कमाई करेगी, फिल्म अपने पहले तीन दिनों के अंदर इंडियन बॉक्स पे कितनी कमाई करेगी, बॉलीवुड में कितनी कमाई करेगी, फिल्म ने अब तक किन किन मूवीज़ के रिकॉर्ड्स को तोड़ दिया और कौन कौन से रिकॉर्ड अभी शैतान तोड़ने बाकी हैं, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों शैतान फिल्म इस बात में कोई शक नहीं कि 2024 की ये पहली ब्लॉकबस्टर मूवी बनने जा रही है। दोस्तों इतिहास के पन्नों में बॉलीवुड की फिल्म इंडस्ट्री में एक पहली हॉरर मूवी शैतान होगी जो बॉक्स पे ब्लॉकबस्टर मूवी बनने का टैग लगवाएगी। दोस्तों एक लंबे समय के बाद हमको एक बहुत बड़ा सुपरस्टार अजय देवगन एक हॉरर मूवी में देखने को मिला है जो कि काबिल तारीफ है। और अजय देवगन की जो एक्टिंग है, जो पब्लिक इस फिल्म की तारीफ कर रही है, दोस्तों माइंड ब्लोइंग है। शैतान ने पहले दिन बम्पर ओपनिंग लेके इतिहास रच दिया। दोस्तों अजय देवगन की सिंघम रिटर्न ने इंडियन बॉक्स पर पहले दिन बत्तीस करोड़ की ओपनिंग ली थी। गोलमाल अगेन ने तीस करोड़ की ओपनिंग ली थी। टोटल धमाल ने सोलह करोड़ की ओपनिंग ली थी। दृश्यम टू ने पंद्रह करोड़ अड़तीस लाख, जबकि शैतान ने पंद्रह करोड़ इक्कीस लाख रुपए की ओपनिंग लेके अजय देवगन की कैरियर की नंबर फिफ्थ हाईएस्ट ओपनिंग का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। दोस्तों अब तक बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में जितनी भी हॉरर मूवीज रिलीज हुई हैं, किसी भी फिल्म ने शैतान सुपर ओपनिंग नहीं ली है। शैतान ने पहले दिन पंद्रह करोड़ इक्कीस लाख रुपए की ओपनिंग लेके राज थ्री के दस करोड़ के ओपनिंग डेज के रिकॉर्ड को तोड़ दिया। रनी एम एस टू के आठ करोड़ के, राज रिबोट के छः करोड़ के ओपनिंग के रिकॉर्ड को तोड़ दिया और बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की number one highest opening movie का रिकॉर्ड अपने नाम किया हॉरर मूवीज़ में। वेल अगर बात करें दोस्तों अजय देवगन की शैतान फिल्म का बजट साठ करोड़ का बजट है। शैतान फिल्म को इंडियन बॉक्स पे तीन हज़ार स्क्रीन के ऊपर रिलीज़ किया गया था और फिल्म को आज संडे स्पेशल में पूरे पैंतीस सौ स्क्रीन मिल चुकी हैं। फिल्म को ओवरसीज मार्केट में साठ कंट्रीज़ के अंदर बारह सौ स्क्रीन के ऊपर रिलीज़ किया गया। दोस्तों अजय देवगन की शैतान फिल्म का बजट साठ करोड़ है। शैतान फिल्म अपने पहले दिन हिंदी बेल्ट में पंद्रह करोड़ तिरपन लाख रुपए की कमाई करके इंडिया ग्रॉस कलेक्शन में उन्नीस करोड़ की कमाई करके ओवरसीज मार्केट से चार करोड़ तीस लाख रुपए की कमाई करके वर्ल्ड वाइड से तेईस करोड़ चालीस लाख रुपए की ओपनिंग ली। वेल अगर बात करें दूसरे दिन के बॉक्स कलेक्शन में आपको बेहतरीन जंप देखने को मिला। अजय देवगन की शैतान फिल्म ने दूसरे दिन इंडियन बॉक्स पे अठारह करोड़ की कमाई करके बॉक्स पे तबाही मचा दी। फिल्म दोस्तों दूसरे दिन इंडिया ग्रॉस कलेक्शन में इक्कीस करोड़ साठ लाख रुपए की कमाई की। फिल्म ने दूसरे दिन ओवरसीज मार्केट से छः करोड़ सतानवे लाख रुपए की कमाई करके एक बार फिर से ओवरसीज मार्केट में बेहतरीन जंप लिया। दोस्तों शैतान फिल्म दूसरे दिन वर्ल्ड वाइड में अट्ठाईस करोड़ तीस लाख रुपए की कमाई करके पहले दिन के मुकाबले हमको ट्वेंटी परसेंट जंप लेती हुई नजर आई। वेल अगर बात करें फिल्म का तीसरे दिन का बॉक्स कलेक्शन कितना है, दोस्तों अजय देवगन की शैतान फिल्म की पहले दिन की एडवांस बुकिंग चार करोड़ पंद्रह लाख रुपए की हुई थी और ओपनिंग हुआ पंद्रह करोड़ का ओपनिंग आया। दूसरे दिन शैतान की एडवांस बुकिंग चार करोड़ नब्बे लाख रुपए की थी और अठारह करोड़ की कमाई हुई। लेकिन अजय देवगन की तीसरे दिन की संडे स्पेशल की एडवांस बुकिंग पूरे सात करोड़ की हुई है। दो लाख पचास हज़ार टिकट साल्ट हुए हैं एंड चौदह हज़ार एडमिशन्स मिले शैतान को तीसरे दिन संडे स्पेशल पे कमाई करने के लिए। दोस्तों किसी भी फिल्म की कमाई आपको हमेशा सैटरडे संडे को एक बेहतरीन जंप देखने को मिलता है, वर्किंग डे में कमी देखने को मिलता है, लेकिन संडे छुट्टी का दिन है एंड पब्लिक आज इस फिल्म को भर भर के देखने जा रही है। सिनेमा हॉल के बाद तबाही मची हुई एक अलग लेवल का हमको पागलपन देखने को मिल रहा है। दोस्तों अजय देवगन की शैतान फिल्म इंडियन बॉक्स पे संडे स्पेशल पे दोस्तों अजय देवगन की शैतान फिल्म में तीसरे दिन संडे स्पेशल पे इंडियन बॉक्स पे बीस करोड़ पाँच लाख रुपए की कमाई करेगी। दोस्तों शैतान फिल्म तीसरे दिन इंडिया ग्रॉस कलेक्शन में चौबीस करोड़ नौ लाख रुपए की कमाई कर चुकी है। फिल्म ने तीसरे दिन ओवरसीज मार्केट से भी पाँच करोड़ नौ लाख रुपए की कमाई कर ली है। थोड़ा सा हमको तीसरे दिन के कलेक्शन में ओवरसीज मार्केट में थोड़ा सा ड्रॉप डाउन देखने को मिला। दोस्तों शैतान फिल्म डे थ्री को संडे स्पेशल में वर्ल्ड वाइड में उनतीस करोड़ एक लाख रुपए की कमाई करेगी या कर चुकी है। शैतान फिल्म की अगर बात करें पहले तीन दिन का टोटल कलेक्शन कितना है। दोस्तों अजय देवगन की शैतान फिल्म तीन दिनों के अंदर हिंदी बेल्ट में तिरपन करोड़ की कमाई कर चुकी है। शैतान फिल्म तीन दिनों के अंदर इंडिया ग्रॉस कलेक्शन में चौंसठ करोड़ की कमाई करेगी। शैतान फिल्म इन तीन दिनों के अंदर ओवरसीज मार्केट से पंद्रह करोड़ साठ लाख रुपए की कमाई कर चुकी है। दोस्तों अजय देवगन की शैतान फिल्म पहले तीन दिनों के अंदर वर्ल्ड वाइड में अस्सी करोड़ की कमाई करके अपना साठ करोड़ का बजट निकाल के बीस करोड़ की वर्ल्ड वाइड में प्रॉफिट में कमाई करके शैतान फिल्म केवल तीन दिनों के अंदर ही इंडियन बॉक्स पे एक एवरेज मूवी बनने का टैग लगवा चुकी है। दोस्तों इस फिल्म का वीकेंड फंटेस्टिक वीकेंड है। पहले तीन दिन का ये जो कलेक्शन है ये हिस्टोरिकल कलेक्शन है और इन तीन दिनों के अंदर फिल्म ने अपना अपना बजट रिकवर कर लिया और फिल्म आगे जाके कंप्लीट तौर पर प्रॉफिट में कमाई करने वाली है। वेल दोस्तों अगर बात करें फिल्म का लाइफ टाइम कलेक्शन कितना आएगा, दोस्तों फिल्म जो है लाइफ टाइम इंडियन बॉक्स पे 150 करोड़ से लेके 200 करोड़ की कमाई कर लेगी। फिल्म लाइफ टाइम में ओवरसीज मार्केट से भी 50 करोड़ से लेके 60 करोड़ की कमाई करने की पोटेंशियल रखती है। दोस्तों अजय देवगन की शैतान फिल्म लाइफ टाइम में वर्ल्ड वाइड में 300 से लेके साढ़े तीन सौ या मे बी चार सौ करोड़ के आंकड़े को टच करेगी। और अगर फिल्म वर्ल्ड वाइड में 400 करोड़ की कमाई कर लेती है, 60 करोड़ का बजट निकालने के बाद ये फिल्म जो है पाँच से छः गुना प्रॉफिट में कमाई करके बॉक्सेस पे ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर में बनने का भी टैग लगवा सकती है। दोस्तों फिल्म को जिस तरह का आउटस्टैंडिंग रिस्पांस देखने को मिल रहा है, इस फिल्म ने 2024 के अंदर तबाही मचा दी। दोस्तों बॉलीवुड के बड़े बड़े सुपरस्टारों के इस फिल्म ने रोंगटे खड़े कर दिए हैं। दोस्तों मान लो 2024 जो है पूरा अजय देवगन के नाम रहने वाला है। अजय देवगन ने 2024 की स्टार्ट शैतान से की है, जो 2024 की पहली ब्लॉकबस्टर बनने जा रही है। नंबर सेकंड फिल्म मैदान।
दस अप्रैल को छोटे मियाँ और बड़े मियाँ के साथ क्लैश करने जा रही है। और जब से मैदान का ट्रेलर आया है, अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ की फिल्म छोटे मियाँ बड़े मियाँ को बुरी तरह टक्कर ये फिल्म देगी और फिल्म दोस्तों फिल्म बॉक्स पे चलने वाली मैदान फिल्म है। आपको मैदान का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताना। अगर बात करें छब्बीस अप्रैल को औरों में कहाँ दम था, ये फिल्म आ सकती मैं भी छब्बीस अप्रैल को आएगी या जून जुलाई के मंथ में आएगी, लेकिन आने वाली है। और पंद्रह अगस्त को पुष्पा टू के साथ क्लैश करने जा रही है सिंघम अगेन, जो दो हज़ार चौबीस की सबसे बड़ी बॉलीवुड की फिल्म है। वहीं पर अगर बात करें पंद्रह नवंबर को रिदा टू आ रही है। कुल मिला के अजय देवगन दो हज़ार चौबीस के अंदर अनस्टॉपेबल है। दो हज़ार चौबीस अजय देवगन के नाम रहेगा। और दो हज़ार तेईस तो शाहरुख खान ने अपने नाम किया, लेकिन दो हज़ार चौबीस के अंदर अजय देवगन हमको फुल फॉर्म में नज़र आएंगे। दोस्तों इस बात में कोई शक नहीं कि शैतान अपने पहले दिन एक बहुत बढ़िया ओपनिंग तो नहीं ली है, लेकिन एक अच्छी फंटेस्टिक ओपनिंग है। दो हज़ार चौबीस के नंबर सेकंड हाईएस्ट ओपनिंग है। दोस्तों ये मैटर नहीं करता है कि सिनेमा हॉल में कौन सी फिल्म ज़्यादा दिन चलती है। दोस्तों ये मैटर नहीं करता कि कौन सी फिल्म बॉक्स पे सबसे ज़्यादा ओपनिंग लेती है, बल्कि ये मैटर करता है कौन सी फिल्म सिनेमा हॉल में ज़्यादा दिन अच्छी कमाई के साथ चलती है। अगर शैतान फिल्म इंडियन बॉक्स पे तीस दिन भी अच्छे प्रदर्शन कंप्लीट कर लेती है, चालीस दिन भी चल जाती है, ये फिल्म को कोई रोकने वाला नहीं है। ये फिल्म बहुत ही ख़तरनाक फिल्म है और जिस तरह का पब्लिक के अंदर हमने फिल्म का क्रेज़ देखा है दोस्तों, माइंड ब्लोइंग है। दोस्तों अजय देवगन एक बहुत बड़े सुपरस्टार हैं और उनको बहुत ही ज़्यादा फैंस प्यार करते हैं। ये अलग बात है कि अजय देवगन फैमिली मूवीज़ बनाते हैं, एक्शन मूवीज़ नहीं बनाते हैं, बड़े प्रोजेक्ट मूवी नहीं बनाते, लेकिन अजय देवगन जो भी फिल्म को पकड़ते हैं वो पहले से रीमेक फिल्म होती है, इसके बावजूद भी फिल्म बॉक्स पे क्या धमाल मचाती है ये आपको पता दृश्यम टू से लगता है, शैतान से लगता है। लेकिन अगर अजय देवगन जो भी फिल्म बनाते हैं अगर वो रीमेक ना हो तो तब आप सोचो तो कई एक अलग ही लेवल का पागलपन हमको देखने को मिलेगा। वेल, दोस्तों आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना आपको शैतान कैसी लगी। इस वीडियो में आपको जो भी इन्फॉर्मेशन दी गई हंड्रेड परसेंट रियल है। आपसे एक छोटी सी विनती, इस वीडियो को दिल से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में जो कि होगी आपके लिए कुछ खास। तब तक good bye, take care, stay home, stay safe.